लोक सभा चुनाओ को लेकर सियासी पारा बढ़ता जा रहा है इसी के मदे नजर बीते 35 बिन से राहूल गांधी की अगवाई में कॉंग्रेस की भारत जोड़ून्या यात्रा निकली हुई है जिसका काफिला मनिपूर, नागलेंड, और संप, बंगार, जारखंड और बिहार से होते हुए उत्तर प्रदेश में दाखिल हुआ है जिसे लेकर एक तरफ जहां कॉंग्रेसियों में जबरदस्त उत्सा है तो दूसरी और बीजेपी ने यात्रा को फेल बताया इस बीच रक्षा मंत्री निराहुल गांधी पर भी जोडतार तंज कसा वो भी उस स्टाइल में जिसे लेकर वाटसेप पर भी खूब चुटकी ली जाती है पहले सुन्गे, राजनाज सिंग ने क्या कहा अब आप सोच रहे होंगे कि रक्षा मंत्री का ये बयान बेतुका है ये भारत जोडों निया यात्रा के दोरान इंडिया की सहयोगी पार्टियों की बढ़ती नाराज़की को लेकर सियासत है बता दे कि राहुल गांधी का काफिला यूपी में है और कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी के बीच भी सीट शेरिंग को लेकर तकडार बढ़ रही है ऐसे में राजनाज के इस बयान से विपक्ष को मिर्ची जरूर लगी होगी हलंकि राजनाज ने कॉंग्रेस और सपा का अंदुरूनी मामला बताया बता दे कि राजनाज सिंग का ये बयान तब आया है जिस दोरान राहुल गांधी भारत जोडों नियायात्रा पर निकले है पहले ममता गई फिर निटीश गए और अब अखिलेश भी नाराज नजर आ रही है और शायद इसी संयोग के सियासी पिछ पर राजनाज सिंग ने चौका मारा है